हेलो बच्चों, अब मैं आपको ये स्टोरी सुनाने जा रही हूँ। इसमें जो ये बच्चे हैं वो एक स्टॉल लगाने जा रहे हैं। किस चीज़ का स्टॉल? जूस का स्टॉल। ठीक है, देखिए इस यहाँ पे इनके पास ये बकेट है, इसमें जूस भर रखा है इन्होंने। वैसे आप गन्ने का रस भी पीने जाते हैं तो आपने देखा होगा कि गन्ने के जो रस की दुकान होती है वहाँ पे ऐसे ग्लास रखे होते हैं कई साइजेस के। एक छोटा साइज़ होता है, फिर उस उससे भी बड़ा साइज़ होता है, फिर उससे भी बड़ा साइज़ होता है। और वहाँ पे जैसे तीन रेट्स लिखे होते हैं कि भाई टेन रुपीज़ का आजकल महंगाई है, टेन रुपीज़ का, ट्वेंटी रुपीज़ का और थर्टी रुपीज़ का। सबसे छोटा जो ग्लास होता है वो टेन रुपीज़ का होता है, उसके बाद ट्वेंटी रुपीज़ का होता है और फिर थर्टी रुपीज़ का। प्रैक्टिकल अगर आप देखें तो वहाँ पे आप देख सकते हैं इस चीज़ को। तो ये जो है इन्होंने स्टॉल लगाई है, स्टॉल में ये जूस सेल करना चाहते हैं। तो जो ये वाले साइज, छोटा साइज़ का जो ग्लास है, इसका रुपीज़ इन्होंने रखा है फाइव, फाइव रुपीज़ और इसका रखा है टेन रुपीज़। ठीक है, तो अगर मान लीजिए ये फाइव रुपीज़ का हो गया और ये टेन रुपीज़ का हो गया। नाउ अब स्टॉल लगाई है तो आवाज़ भी लगाएंगे। तो कैसे आवाज़ लगाएंगे? lemon drink ले लो, ठंडा ठंडा, कूल कूल। कैसे आवाज़ लगाएंगे? lemon drink ले लो, ठंडा ठंडा, कूल कूल। फिर रेट भी बताएंगे। आपने देखा होगा कि जब आप बाज़ार जाते हो तो ठेले वाले रेट भी बताते हैं। रेट कैसे बताएंगे? For ten rupees, for five rupees, for ten rupees, for five rupees. ठीक है, अब do you think it is easier to pour into a glass from a jug than a bucket? अब इस बकेट में है वाटर, जूस, इस बकेट में है जूस, ठीक है। इससे डायरेक्ट आप ग्लास में डालोगे तो क्या डाल पाओगे आसानी से, इजीली? नो, क्योंकि ये बहुत बड़ा है, इट इज़ बिग, ठीक है, bigger. So what do do this, इसके लिए क्या उपाय लेंगे? आप एक जग लेके आएँगे, ठीक है। इस जग को आपने यूज़ किया, इसके अंदर अपना जूस भरा और फिर इस जग को यूज़ किया इनको भरने के लिए। अगर कोई ग्राहक पाँच रुपये का मांग रहा है तो छोटा ग्लास भरेंगे, कोई टेन रुपीज़ का मांग रहा है तो बड़ा ग्लास भरेंगे। तो जग से do you think it is easier to pour into a glass from a jug, from a jug than a bucket? Yes, jug से भरना इजी है। So yes, it is easier to pour a liquid into a glass from a jug than from a bucket. Yes, बोलो आंसर बोलो। Yes, it is easier to pour a liquid into a glass from a jug than from a bucket. Next, do you think it is easier to pour into a glass from than a bucket? Nazim found, इसमें से माने किसी, इसका नाम नज़ीम है। Nazim found that two big glasses fill the jug. अब वो जब जग लाया नज़ीम, तो उसने देखा कि ये इसके अंदर भर के, जब इसके अंदर भर लेते थे, जूस को जग में भरा, तो भरा हुआ जो जग था वो दो बड़े ग्लासेस में खाली हो जाता था। ठीक है, इसने इसमें से भरा, भर के और फिर इसमें से जब खाली किया तो दो बार इसमें भरता था बड़ा ग्लास और जग फिर खाली हो जाता था। तो Nazim found that two big glasses fill the jug. Shabnam wants to buy one jug full of lemon drink. अब एक क्लाइंट आया जिसका नाम शबनम था, लड़की, ठीक है, वो एक जग जूस खरीदना चाहती थी। इसमें कितने ग्लास आ रहे थे?
ये वाले two glass. How much does she need to pay? तो उसको कितने रुपए देने पड़ेंगे? अब ऐसे वाले दो ग्लास हैं तो टू टेन जा ट्वेंटी, उसको कितने रुपीस देने पड़ेंगे? ट्वेंटी रुपीस उस जग को भर के खरीदने के लिए। So cost of one big glass of lemon drink is rupees ten. Cost of two big glasses of lemon drink is rupees twenty. So answer is twenty. Nazim found, अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, Nazim found that two big glasses fill the jug. Shabnam wants to buy one jug of lemon drink. How much does she needs to pay? Two big glasses fill the drink, fill the jug lemon drink. So the needs to pay 20 to buy one jug full of lemon drink. Chitra found, इस लड़की का नाम हो गया Chitra. Chitra found that two small glasses, यानी कि ये वाले, फिल वन बिग ग्लास। अब जब ये दो बार इसमें डालोगे तो आपका ये एक ग्लास भर जाएगा, ठीक है। तो how many, how many glass, small glasses of lemon drink will fill the jug? बताओ, जग को छोटे ग्लासों से भरना हो तो कितने इस्तेमाल होंगे इसमें? होंगे भाई टेन वाले टू हो रहे थे तो पाँच वाले टू इसके अंदर जा रहे थे, two into two is equal to four. तो कितने इस्तेमाल होंगे छोटे वाले ग्लास? फोर छोटे वाले ग्लास यूज़ होंगे इस जग को भरने के लिए। नेक्स्ट देखो आंसर देखो इसका, four small glasses of lemon drink will fill the jug.
How many small glasses will fill half the jug? अब सोचो किसी के पास ज़्यादा पैसे नहीं है तो वो हाफ जग लेना चाहता है। अब पहले आपने इस जग को भरा था पूरा, तो छोटे ग्लासेस कितने लगे थे? फोर। फोर लगे थे जब पूरा पूरा भरा था, पूरा, ठीक है। अब हाफ भरना है, आधा, half, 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 one by two, यानी कि फोर को टू से डिवाइड कर दो, फोर को हाफ कर दो। फोर का हाफ का मतलब क्या हुआ? फोर का हाफ, फोर को दो भागों में बांट दो। दो भागों में बांटने का मतलब होता है टू और टू, तो यानी कि जो हाफ जग है, जो हाफ जग था उसमें सिर्फ दो छोटे ग्लास लगेंगे। Two small glasses of lemon drink will fill the half the jug. Now ring the one which holds more water, more, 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 more. आपको रिंग करना है किसमें ज़्यादा पानी आएगा, इसमें आएगा या इसमें आएगा, इस रेड में आएगा कि ब्लू में आएगा। ये बड़ा है तो इसमें आएगा। देखो next, ring the one which holds, obviously plate है, कप है, तो कप में पानी ज़्यादा आएगा। Ring the one which hold, ये छोटा सा है, ये बड़ा सा है, तो इसमें पानी ज़्यादा आएगा। सो आई होप कि ये इस वीडियो से आपको कैपेसिटी का, इसे कैपेसिटी कहते हैं, एक नया वर्ड आज आप सीखिए प्लीज़, कैपेसिटी माने कि पानी भरने की क्षमता, कि किसकी कैपेसिटी ज़्यादा है, किसमें ज़्यादा पानी आप भरते हो। तो जो बड़ा ऑब्जेक्ट होगा, बिग वाला होगा, उसमें मोर वाटर आएगा मोर आएगा और जो छोटा होगा उसमें लेस वाटर आएगा। Thank you.